हाई गाईस आज महाशिव रात्वी के अफसर पर मम्मी चली आई है हमारे घर के पास ही बना हुआ अन्पूर्णा मंदिर जहाँ पे अन्पूर्णा जी के साथ शिव जी की भी पूजा होती है तो मम्मी आज आ गए है यहाँ पे शिव जी को जल चढ़ाने के लिए तो आप देखी सकते हैं यह मंदिर का स्ट्रक्चर काफी हद तक दक्षनेश्वर मंदिर की तरह है तो इसके पीछे भी बहुत बड़ी हिस्ट्री है जो कि मैं कभी आपको आद में बताऊंगी तो चलिए देखिए आपे कितनी लंबी लाइन लगी है शिव जी को जल डालने के लिए तो यहाँ पंडित जी शिव जी के आरती कर रहे है और पास में ही एक अच्छा सा पैंडल बना हुआ था शिव जी और माता पार्मती के लिए तो यह देखकर ही हम लोग चलते गए गंगा की ओर यह मंदीर मैं आपको बता दूँ गंगा के एकदब गना रही है तो आपको यहाँ का जो द्रिश्य है इतना मनोरम लएगा इतनी शांती मिलेगे नहीं यहाँ पर क्या मताओं को इतने भेड में भी आपको बहुत जादा मन की शांती मिलेगे तो यहाँ पर देखे आप कितना अच्छा दृश्य है गंगा की शाम को और यह देखे मम्मी ने लगाया माथे बे तिलक शीव जी का जो एक्दम सिखनेचर लोगों होता है इसको हमका तो वही मम्मी ने लगाया मम्मी और भाई दोनों ने यह दिखे यहाँ पर भाई भी लग गया लाइन पर उसको भी यह करना था तू तिलक लगाने के बाद मम्मी चली गई गंगाखाट वहाँ से एक डुपकी लगाई और ले लिया गंगाजिल जो कि अब जड़ाएंगी शिवजी को तो इसे मंदिल पर शिवजी की पूझा हो रही है हम देख सकते हैं शिवजी को काफे भीरती बहुत लंबे लाइन के बाद मम्मी को यह मिला